नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने online institute target with alok में। सुपर टेट का बैच संस्था की तरफ से चलाया जा रहा है। सुपर टेट में जिन बच्चों को, जिन इच्छुक अभ्यर्थियों को एडमिशन लेना हो, उसके लिए आपको यहाँ पर नंबर शो कर रहा है एंट्री सुपर टेट लिखकर आपको इस नंबर पे WhatsApp करना है nine one two five four two three nine three six पर। उसके बाद हमारी टेक्निकल टीम आपसे संपर्क करेगी। एडमिशन की जो प्रक्रिया है, जो प्रोसेस है, वह आपको बताई जाएगी। ठीक है, एंट्री सुपर टेट ये लिखना है और इस WhatsApp नंबर पर आपको मैसेज करना है, WhatsApp करना है। बाकी टीम हमारी आपसे फिर संपर्क करेगी। एडमिशन की जो प्रक्रिया है वह आप तक पहुंचाई जाएगी और आप अपने एडमिशन को सुनिश्चित कर सकते हैं। संस्था में, संस्था की तरफ से लगातार प्रमोशन क्लासेस जा रही हैं और उसके संबंध में ये नंबर है, इसको आप लिख लीजिए। चलिए, इसके साथ आज, आज हम लोग सुपर टेट में जो जीएस का पोर्शन है उसमें भारतीय संविधान, भारतीय संविधान में इससे पहले का जो लेक्चर था उसमें हमने पढ़ा था कि राज्य व्यवस्था और संविधान क्या होती है। दोस्तों, आज से हम देखेंगे संवैधानिक विकास, जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हुआ है भारत का, जो भारत का संवैधानिक विकास हुआ है, वह विकास कैसे हुआ है भारत का, किन किन चरणबद्ध तरीके से भारत के संविधान का विकास हुआ है। देखिए, भारत चूंकि आजाद था नहीं, गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ था भारत, और भारत में व्यापार करने के पर्पज से जो अंग्रेज आए थे और व्यापार करने के साथ साथ ही धीरे धीरे उन्होंने देश में शासन व्यवस्था में भी अपना अधिकार जमा लिया। और जब शासन व्यवस्था में अधिकार जमा लिया तो वह शासन व्यवस्था उनकी बड़े दिनों तक चलती रही और अंतोगत्वा बड़े लंबे संघर्ष और लंबे लंबी लड़ाई के बाद भारत की स्वतंत्रता जो है वह भारत को आजादी मिल सकी। तो यदि हम भारत के संवैधानिक विकास की बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट की बात करते हैं कि भारत का संविधान किस तरह क्रमिक एक के बाद एक स्टेप वाइज यदि देखते हैं तो किस तरीके से भारत के संविधान का विकास हुआ है। तो यदि भारत के संविधान के विकास की बात हम करते हैं तो भारत के संविधान का जो विकास हुआ है वह दो चरणों में हुआ है। कैसे दो चरणों में हुआ है उसको आप विकास, यदि संवैधानिक विकास की हम बात करते हैं दोस्तों, संवैधानिक विकास, तो संवैधानिक विकास को आप दो चरणों में बांट सकते हैं।
एक तो चूंकि भारत में शासन करने कौन आया था, भारत में व्यापार करने कौन आया था, ईस्ट इंडिया कंपनी। अभी हम उस पर चर्चा करेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे आई है भारत। तो भारत में शासन करने, भारत में व्यापार करने के लिए सन 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी नामक एक संस्था का गठन किया था महारानी एलिजाबेथ ने 1600 के चार्टर एक्ट के द्वारा। तो 1600 के चार्टर एक्ट के द्वारा जब कंपनी का गठन हुआ था तो कंपनी ने क्या किया था, व्यापार के साथ साथ भारत पर शासन भी करने लगी। तो कंपनी के अधीन जो शासन व्यवस्था थी, अर्थात कब से कब तक चली, यदि इसको देख लें हम तो 1773 से सिस्टमैटिक तरीके से स्टार्ट हुआ था। बाकी तो स्टार्ट इनका सत्तर सोलह सौ में कंपनी का गठन हो गया, फिर 1726 का चार्टर एक्ट आता है, 1726 के बाद 1773 का चार्टर एक्ट आता है। लेकिन 1773 के चार्टर एक्ट से भारत की जो संवैधानिक व्यवस्था है, भारत में जो व्यवस्था थी गवर्नेंस की, वह सुदृढ़ होना शुरू हुई थी, वह सिस्टमैटिक तरीके से चलना शुरू हुई थी। तो विकास की यदि हम बात करते हैं, सिस्टमैटिक तरीके से विकास की बात करते हैं, तो 1773 से लेकर दोस्तों अठारह के चार्टर एक्ट तक चलता है ये। अठारह के चार्टर एक्ट के तक चलता है। और अठारह का जब चार्टर एक्ट आता है तो अठारह के चार्टर एक्ट के मात्र चार साल के बाद सन अठारह सौ सत्तावन में भारत में एक क्रांति हो जाती है। भारत में एक क्रांति होती है जिसे सैनिक विद्रोह के नाम से लोग कहते हैं। बहुत सारे इतिहासकार उसे सैनिक विद्रोह मानते हैं और बहुत से इतिहासकार उसे भारत की स्वतंत्रता का पहला स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। ठीक है, तो सन सत्रह सौ सत्तावन में, माफ कीजिएगा, अठारह सौ सत्तावन में एक क्रांति होती है भारत में, जिसका प्रारंभ होता है मेरठ की बैरकपुर छावनी से। एक सिपाही मंगल पांडे थे, उन्होंने विद्रोह कर दिया और किसी अधिकारी को, एक अधिकारी थे अंग्रेजी सरकार के, उस अधिकारी को उन्होंने गोली मारकर हत्या कर दी। क्यों कर दी, क्यों यह विद्रोह हुआ? क्योंकि ऐसी अफवाह उड़ा दी गई कि जो उस समय रॉयल इनफील्ड जो है गन होती थी, उस गन की जो कारतूस होती थी, उस कारतूस को पहले दांत से खोलना पड़ता था, तब बारूद को भर के फिर वो फायर किया जाता था। तो वो जो ढक्कन था, वो ढक्कन जो है वह सुअर और गाय की चर्बी से बनाया जाता था। तो सुअर जो है वह मुसलमानों के लिए हराम होती, मीन्स सुअर का मांस वो नहीं खाते या सुअर उनके लिए अपवित्र होती है, ऐसा कहते हैं। ठीक है, और गाय, गाय हिंदुओं के लिए पवित्र। तो उन्होंने कहा कि यदि ऐसी चीजें हैं तो हम जो है इसे चलाने से मना कर दें। तो बैरकपुर छावनी से जो विद्रोह उत्पन्न होता है दोस्तों, वह देखते देखते वह पूरे भारत में फैल जाता है। हालांकि एक वर्ष के अंदर ही उस विद्रोह को सफलतापूर्वक तरीके से अंग्रेजों ने दबा दिया और उसके पीछे बहुत सारे कारण थे। चूंकि भारत में संसाधनों की कमी थी, भारत के लोगों में राष्ट्रवादता का अभाव था, इस कारण उस आंदोलन को दबा दिया गया। लेकिन उस आंदोलन ने एक व्यापक इंपैक्ट, एक बहुत बड़ा इंपैक्ट जो है वह भारत के संवैधानिक विकास पर छोड़ा।
उसने क्या किया, उस एक्ट के बाद, इस विद्रोह के बाद अठारह सौ अट्ठावन का एक चार्टर एक्ट आता है और उस चार्टर एक्ट के द्वारा उन्होंने कहा कि कंपनी के अधीन जो शासन व्यवस्था चल रही थी वह कंपनी से लेकर क्राउन के हाथ में चली गई। यानी ब्रिटेन की जो महारानी थी, ब्रिटेन का जो क्राउन था, वह ब्रिटेन का जो ताज था, उसने शासन व्यवस्था भारत की अपने हाथों में ले ली। इन्हें केवल व्यापारी के काम करने के लिए उन्होंने कहा कि आप अब केवल व्यापारिक कार्य करेंगे, राजनैतिक कार्य करने का अधिकार उन्होंने क्राउन को दे दिया। तो यदि यहां पर हम देखते हैं दोस्तों क्राउन के अधीन, तो भारत का जो संवैधानिक विकास है वह कंपनी के अधीन और क्राउन के अधीन। तो क्राउन के अधीन यदि हम बात करते हैं तो अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक आता है। अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक का जो कार्यकाल रहता है दोस्तों, वह रहता है कि क्राउन के अधीन जो शासन व्यवस्था थी भारत की, उसमें कैसे संवैधानिक विकास हुआ भारत का, कैसे डेवलपमेंट चला, कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट एक के बाद एक होते चले गए। ठीक है, तो आइए हम लोग इस पर चर्चा करते हैं कि कंपनी के अधीन यदि संवैधानिक विकास की हम बात करते हैं दोस्तों, तो संवैधानिक विकास कंपनी के अधीन सत्रह सौ तिहत्तर से अठारह सौ तिरपन तक चला। फिर अठारह सौ सत्तावन में एक क्रांति हो जाती है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने एक बहुत बड़ा इंपैक्ट छोड़ा भारत की जो व्यवस्था थी उस पर, और यहाँ पर कंपनी के अधीन से शासन व्यवस्था लेकर क्राउन को दे दी गई और क्राउन ने अठारह सौ अट्ठावन से लेकर सन उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत का संवैधानिक विकास चलता रहा। अब आइए स्टार्ट करते हैं भारत के संवैधानिक विकास की यात्रा को, प्रारंभ करते हैं हम भारत की संविधान की विकास की यात्रा को कि कैसे भारत का संविधान बना, भारत के संविधान के विकास में जिन जिन तथ्यों का, जिन जिन अधिनियमों का योगदान रहा और जिन अधिनियमों से प्रश्नों को पूछा जाता है उनके संबंध में आइए हम लोग चर्चा करते हैं। ठीक है, चलिए प्रारंभ करते हैं अपनी यात्रा संवैधानिक विकास की। संवैधानिक विकास की यात्रा प्रारंभ करने से पहले थोड़ा सा पीछे चलते हैं, बैक में। समय है पंद्रह सौ निन्यानवे, स्थान है लंदन। मर्चेंट एडवेंचर्स नामक एक व्यापारिक संस्था जो भारत में व्यापार करने के लिए आ रही, क्योंकि भारत की खोज हो चुकी थी उस समय तक। मर्चेंट एडवेंचर्स नामक व्यापारिक संस्था भारत में व्यापार करने के लिए आती है। सन 1600 के चार्टर एक्ट के द्वारा महारानी एलिजाबेथ ने उन्हें भारत में व्यापार करने का लाइसेंस दे दिया कि ठीक है, आप भारत के साथ व्यापार कर सकते हैं, भारत में व्यापार कर सकते हैं। सन 1599 में व्यापार करने के लिए आते हैं पंद्रह सौ निन्यानवे। लंदन मर्चेंट एडवेंचर, ये व्यापारिक संस्था थी, व्यापारिक संस्था। 1600 का चार्टर एक्ट आता है, 1600 का चार्टर एक्ट। इस 1600 के चार्टर एक्ट के द्वारा उस समय की क्वीन थी महारानी एलिजाबेथ, एलिजाबेथ। महारानी एलिजाबेथ ने क्या किया, इस एक्ट के द्वारा उन्होंने इस कंपनी को लाइसेंस दे दिया भारत में किस काम के लिए, व्यापार करने के लिए। व्यापार का लाइसेंस ये प्राप्त कर चुके और व्यापार का लाइसेंस लेकर भारत आ चुके हैं व्यापार करने के लिए। उस समय भारत में छोटे-छोटे राज रजवाड़े हुआ करते थे, मुगलों का शासन भारत में चल रहा था, भारत में मुगलों का शासन चल रहा था। आते हैं, फिर आता है उसके बाद 1726 का राजलेख, या इसे चार्टर एक्ट भी आप कह सकते हैं। 1726 का चार्टर एक्ट। 1726 के पहले ही फर्रुखसियर सन 1715 में एक निर्णय ले चुके हैं। फर्रुखसियर एक निर्णय ले चुके हैं पूरे बंगाल में कर मुक्त व्यापार करने का। मुनरो के नेतृत्व में एक शिष्टमंडल आता है भारत, जिसे जॉन प्रथम ने भेजा था मुनरो के नेतृत्व में। उस समय फर्रुखसियर को एक चर्म रोग हो गया था, जिसे बहुत दिनों से वह इलाज कर रहा था, परंतु वह चर्म रोग ठीक नहीं हुआ था। डॉक्टर मुनरो, सॉरी, मुनरो के साथ जो शिष्टमंडल भारत आया था, मुनरो की टीम में एक डॉक्टर हैमिल्टन नामक चिकित्सक थे, और डॉक्टर हैमिल्टन ने फर्रुखसियर के उस चर्म रोग को ठीक कर दिया इलाज के द्वारा। फर्रुखसियर खुश हो जाते हैं, फर्रुखसियर खुश हो जाते हैं और फर्रुखसियर ने उस खुश होने के कारण उन्होंने बंगाल में कर मुक्त व्यापार, यानी अंग्रेजों की जो वस्तुएं थी, इंग्लैंड की जो वस्तुएं थी, अंग्रेज जो वस्तुएं अपने साथ लाए थे व्यापार के लिए, उन्हें कर मुक्त बेचने की अनुमति दे दी। मींस उनके सामान पर किसी प्रकार का टैक्स नहीं लगेगा। परिणाम क्या निकला? परिणाम निकला कि यदि 25 रुपए की कोई वस्तु आई और कर मुक्त कर दिया तो वो सामान कितने का हो गया? 10 रुपए का।
परिणाम, वस्तु की मांग यानी डिमांड बढ़ी तो सप्लाई बढ़ी यानी उत्पादन बढ़ा, और उत्पादन बढ़ा तो फिर अंग्रेज मालामाल होने लगे। दूसरी तरफ परिणाम क्या हुआ, अंग्रेजी सामान में टैक्स लगा हुआ, सॉरी हिंद, भारतीय सामान में टैक्स लगा हुआ था, महँगा था, लोग खरीदना बंद कर दिए, खरीदना बंद किए, डिमांड कम हुई, डिमांड कम हुई तो उत्पादन कम हुआ, उत्पादन कम हुआ तो भारतीय जो उद्योग थे वो बंद होने के कगार पे थे। फर्रुखसियर इस बात को नहीं समझ सका, फर्रुखसियर उसके पीछे के परिणामों को नहीं समझ सका। नतीजा क्या निकला दोस्तों, भारतीय उद्योग बंद होते चले गए और व्यापार करने जो अंग्रेज आए थे वह धीरे-धीरे अपनी जड़ों को भारत में मजबूत करते चले गए। पूरे बंगाल में कर मुक्त, क्योंकि बंगाल उस समय बहुत बड़ा था दोस्तों। आज बिहार, झारखंड, उड़ीसा और ये जितने उस तरफ के आपको स्टेट दिख रहे हैं, बंगाल, ये सब कुछ मिलाकर एक बंगाल था, यानी बहुत बड़ा राज्य, बहुत बड़ा स्टेट जो है, बहुत बड़ा प्रोविंस, बहुत बड़ा क्षेत्र कवर करता था बंगाल। तो पूरे बंगाल में फर्रुखसियर ने 1715 के निर्णय के द्वारा पूरे बंगाल में कर मुक्त व्यापार की घोषणा कर दी। परिणाम स्वरूप अंग्रेजी सामान सस्ता हो गया और उनका उत्पादन बढ़ गया और उनको मालामाल होते चले गए और भारतीय उद्योग बंद होते चले गए, क्योंकि भारतीय सामानों पर कर लगा था। चलिए 1726 का चार्टर एक्ट देखते हैं कि 1726 के चार्टर एक्ट के द्वारा कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण उपबंध किए गए थे और क्या-क्या चीजें उनसे निकल के आई थी 1726 के राजलेख के द्वारा। 1726 के चार्टर एक्ट आता है, उसके पहले तीन प्रेसिडेंसी बन चुकी है दोस्तों। देखिए यहां पर तीन प्रेसिडेंसी का निर्माण हो चुका था। कौन-कौन से? कलकत्ता, मुंबई और मद्रास। ये तीन प्रेसिडेंसी बन चुकी थी और तीनों प्रेसिडेंसी के लिए 1726 का राजलेख आता है, 1726 का जो चार्टर एक्ट आता है, इस चार्टर एक्ट के द्वारा इन प्रेसिडेंसीज के लिए जो गवर्नर अपॉइंट किए गए, तीनों प्रेसिडेंसीज के लिए गवर्नर अपॉइंट किए गए थे, कलकत्ता प्रेसिडेंसी, बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसी के लिए। उन्होंने कहा गवर्नर को 1726 के एक्ट के द्वारा कानून बनाने का अधिकार दे दिया गया, कानून बनाने का, कानून बनाने का अधिकार दिया गया। उन्होंने क्या कहा? कहा कि इस एक्ट के द्वारा जो तीनों प्रेसिडेंसीज के गवर्नर हैं वो अपने अपने रिस्पेक्टेड एरियाज में, अपने अपनी प्रेसिडेंसी में कानून का निर्माण कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं जो कानून के निर्माण की प्रक्रिया हो शुरू हुई थी वह 1726 के राजलेख के द्वारा या 1726 के चार्टर एक्ट के द्वारा प्रारंभ कर दी गई थी। 1726 का यह चार्टर एक्ट है। तो तीनों प्रेसिडेंसी के लिए राजलेख, माफ कीजिएगा, तीनों प्रेसिडेंसीज के लिए एक्ट बनाने का, कानून बनाने का कार्य 1726 के रेगुलेटिंग एक्ट, 1726 के चार्टर एक्ट के द्वारा प्रारंभ कर दिया गया था। अब आइए देखते हैं 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। 1726 के बाद 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। पढ़ने के लिए सबसे जरूरी जो चीजें होती हैं दोस्तों, जिन पार्ट से, जिन बिंदुओं से प्रश्नों को ज्यादा पूछा जाता है, उन बिंदुओं पर ज्यादा फोकस करना है। तो 1773 का जो चार्टर एक्ट है वो कोई एक दो धाराओं का तो है नहीं, बहुत सारी चीजों का है। लेकिन क्या-क्या महत्वपूर्ण उपबंध किए गए, कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण चीजें लाई गई, या किन-किन बिंदुओं से प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं 1773 के चार्टर एक्ट के द्वारा, आइए उन पर हम लोग चर्चा करते हैं। यह 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट किसके द्वारा पारित किया गया था? ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट ब्रिटिश संसद द्वारा पारित किया गया। सबसे महत्वपूर्ण जो कार्य हुआ इस एक्ट के द्वारा वह था कंपनी पर नियंत्रण का, कंपनी पर नियंत्रण का प्रयास किया गया। क्योंकि कंपनी पर इसके पहले कोई नियंत्रण नहीं था, कंपनी अपनी व्यापारिक और राजनीतिक दोनों गतिविधियों को डील करती थी, ठीक है। लेकिन पहले 1726 का चार्टर एक्ट आता है, उन्होंने कानून बनाने का अधिकार गवर्नर्स को दे दिया कि ठीक है भाई आप अपने प्रेसिडेंसीज में कानून भी बना सकते हैं। लेकिन धीरे-धीरे चूंकि व्यापारिक संस्थाएं थी, व्यापार करने आई थी, तो वो लालची थे, ठीक है, तो लालची होने के कारण उन्होंने क्या था, कंपनी में तमाम प्रकार की जो है वो बुराइयाँ आने लगी, जैसे भ्रष्टाचार, अन्याय, तमाम प्रकार की जो है ये चीजें जब शिकायतें मिलने लगी तो ब्रिटिश पार्लियामेंट में 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट लाती है और उस एक्ट के द्वारा कंपनी पर नियंत्रण स्थापित करने का प्रयास करती है। कंपनी पर नियंत्रण स्थापित करने का यह पहला प्रयास था 1773 का चार्टर एक्ट। अगला जो पॉइंट था इसमें, जो प्रेसिडेंसी तीनों थी, तीन प्रेसिडेंसी थी, कलकत्ता, बंबई और मद्रास, तीन प्रेसिडेंसी थी। तो तीन प्रेसिडेंसीज को इन्होंने क्या किया कि बंगाल और मद्रास को, यानी बंगाल और मद्रास, बंगाल मीन्स कलकत्ता जो प्रेसिडेंसी थी उसको, ठीक है, तो बंगाल, बंगाल, मद्रास, यहां पर देखिए मद्रास और बंबई प्रेसिडेंसी जो थी, इन दोनों को किसके अधीन उन्होंने कर दिया, बंगाल के अधीन। इन्होंने कहा कि अब जो मद्रास और बंबई का जो गवर्नर है वह अपने कार्यों के संबंध में किसको रिपोर्ट करेगा, वह अपने कार्यों के संबंध में बंगाल के गवर्नर को, अर्थात जो कलकत्ता की सरकार थी, कलकत्ता का जो गवर्नर था, ठीक है, वह उन्होंने कहा कि मद्रास और बंबई के जो गवर्नर हैं वह गवर्नर अब बंगाल के गवर्नर के अधीन रहेंगे। अर्थात इन्होंने इन दोनों गवर्नर्स के लिए यह कह दिया कि आप अपने कार्यों के संबंध में रिपोर्ट किसको करेंगे, रिपोर्ट करने का अधिकार उन्होंने दे दिया बंगाल के गवर्नर को कि बंगाल का गवर्नर करेगा। उसके बाद इन्होंने क्या किया, जो बंगाल का गवर्नर था, बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया गया, गवर्नर जनरल बना दिया गया। देखिए कैसे सिस्टमैटिक तरीके से चीजें चल रही हैं। और पहले उन्होंने क्या कहा कि दोनों प्रेसिडेंसी यानी बंबई और मद्रास प्रेसिडेंसीज को बंगाल के अधीन कर दिया और बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया। और पहले गवर्नर जनरल कौन बनते हैं दोस्तों? पहले गवर्नर जनरल बनते हैं वॉरेन हेस्टिंग्स।
वॉरेन हेस्टिंग्स। पहले गवर्नर जनरल कौन बनते हैं? वॉरेन हेस्टिंग्स। ठीक है, तो ये पहले गवर्नर जनरल बनाए जाते हैं वॉरेन हेस्टिंग्स। तो यहाँ पर बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया और पहले गवर्नर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया जाता है? वॉरेन हेस्टिंग्स को। अगला जो सुधार इसमें किया गया, इस अधिनियम में अगला जो प्रावधान किया गया, उन्होंने कहा कि सन 1774 में, बहुत बार यह प्रश्न पूछा गया, 1774 में कलकत्ता में एक सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई, सुप्रीम कोर्ट की सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। कब की गई? सन 1774 में। किस एक्ट के द्वारा की गई? 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। तो ध्यान रखिएगा, कई बार प्रश्न पूछा गया है कि किस एक्ट के द्वारा कलकत्ता में सबसे पहली बार सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई? तो 1773 के एक्ट के द्वारा है, ना कि 1774 के एक्ट के द्वारा, क्योंकि 1774 का कोई एक्ट ही नहीं था, बल्कि प्रावधान ये 1773 के एक्ट में था कि कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जाएगी और उसको कार्य रूप में परिणित किया गया था 1774 में। ठीक है, उसमें उन्होंने एक मुख्य न्यायाधीश प्लस तीन अन्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए। और मुख्य न्यायाधीश कौन था? Sir Elijah Impey. Sir Elijah Impey जो है वह कलकत्ता में स्थापित सर्वोच्च न्यायालय के क्या थे? जस्टिस थे। ठीक, तो महत्वपूर्ण बिंदुओं पर यहाँ पर चर्चा देखी चल रही है। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा 1774 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। हालांकि ये सर्वोच्च न्यायालय था जरूर, पर इसके विरुद्ध अपील कहाँ होती थी? इंग्लैंड में स्थित प्रिवी काउंसिल के यहाँ सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध अपील की जा सकती थी। क्लियर है? उसके बाद कंपनी पर शासन करने के लिए या कंपनी पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए अपने आप में लिखा गया यह पहला दस्तावेज था। 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट था दोस्तों, यह कंपनी पर स्थापना करने या कंपनी पर नियंत्रण करने की दृष्टि से अपने आप में लिखा गया यह अपने प्रकार का एक अलग किस्म का दस्तावेज था। इससे पहले कंपनी पर नियंत्रण करने के लिए या कंपनी पर शासन करने के लिए, कंपनी को कंट्रोल करने के लिए किसी प्रकार का कोई दस्तावेज नहीं था। सबसे पहला दस्तावेज कौन सा था? 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। क्लियर है यहाँ पर? देखिए, जो महत्वपूर्ण चीजें थी इस एक्ट की, हम लोग इसमें चर्चा कर चुके हैं 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में। एक बार फिर से देख लेते हैं। ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा यह पारित किया गया एक्ट, कंपनी पर नियंत्रण करने का प्रयास किया गया पहली बार इस एक्ट के द्वारा ही। बंगाल का जो गवर्नर था उसके अधीन किसे कर दिया गया? मद्रास और बंबई के गवर्नर्स को बंगाल के अधीन कर दिया गया कि बंगाल, मद्रास और बंबई के गवर्नर किसको रिपोर्ट करेंगे? बंगाल के गवर्नर को। इसी एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर को क्या बना दिया जा रहा है? यहाँ पर गवर्नर जनरल बना दिया जाता है। पहले गवर्नर जनरल कौन नियुक्त होते हैं? वारेन हेस्टिंग्स। और इस गवर्नर जनरल को राजस्व, युद्ध और भूमि संबंधी मामलों में निर्णय लेने का पूर्ण एकाधिकार दे दिया जाता है। 1774 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है तथा इसी एक्ट के द्वारा पहली बार कंपनी के संबंध में नियंत्रण के लिए कोई दस्तावेज लिखित रूप में तैयार किया जाता है इस एक्ट के द्वारा। ठीक है, अब इसके बाद आइए देखते हैं हम, आता है इसके बाद 1781 का सेटलमेंट एक्ट। 1781 का सेटलमेंट एक्ट, 1781 का सेटलमेंट एक्ट, इसे बंदोबस्त अधिनियम भी कहते हैं। 1781 का बंदोबस्त अधिनियम ये क्यों लाया जाता है 1773 में? तो 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट आया उसमें बहुत सारी कमियां थी, तो उन कमियों को दूर करने के लिए 1781 का बंदोबस्त अधिनियम लाया जाता है। क्या-क्या इसमें प्रयास किया गया? पहला प्रयास क्या किया गया, इसका उद्देश्य क्या था? तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में व्याप्त खामियों को दूर करने के लिए, खामियों को दूर करने के लिए दूसरा, इन्होंने क्या कह दिया कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में इन्होंने कह दिया था, अधीन कर दिया था। तो अधीन करने के बाद इस एक्ट में इन्होंने कह दिया कि जो बंगाल का गवर्नर होगा उस गवर्नर को इन दोनों प्रेसिडेंसी के लिए भी विधि बनाने का अधिकार दे दिया। पहले नहीं था। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में आप देखिए तो गवर्नर जनरल जरूर बना दिया जाता है, बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल बना दिया जाता है, अधीन रहते हैं। लेकिन इस एक्ट के द्वारा उन्होंने कहा कि बंगाल का गवर्नर, बंगाल का गवर्नर बंबई तथा मद्रास प्रेसिडेंसी के लिए भी कानून बना सकता है। महत्वपूर्ण दो बिंदु थे इसमें कि 1773 के जो रेगुलेटिंग एक्ट थे उसको दूर करने के लिए, उसमें व्याप्त जो खामियां थी उन्हें दूर करने के लिए, तथा बंगाल के गवर्नर को, बंगाल का गवर्नर बंबई तथा मद्रास प्रेसिडेंसी के लिए भी कानून बना सकता है, नहीं कानून बनाने के लिए इंपावरमेंट कर दिया गया, सशक्त कर दिया गया इस एक्ट के द्वारा। अब इसके बाद अगला एक्ट आता है हमारा सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट, आइए देखते हैं क्या-क्या इसमें प्रावधान किए गए थे। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट आता है, उसके तीन साल बाद एक्ट ऑफ सेटलमेंट जो आता है उसके तीन साल के बाद ये लाया जाता है। इसका भी उद्देश्य क्या रहता है कि जो कंपनी की साख थी गिर रही थी, कैसे गिर रही थी? करप्शन बढ़ रहा था, भ्रष्टाचार बढ़ता जा रहा था, चूंकि व्यापारिक कंपनी थी, व्यापारिक वर्ग के थे, लालची थे, इसलिए कंपनी के तमाम अधिकारियों के संबंध में जो रिपोर्ट जाने लगी वह जाने लगी, बेईमानी होने लगी, भ्रष्टाचार होने लगा, तमाम प्रकार के उपहार लेने लिए जाने लगे कार्यों के बदले। तो उस गिरती हुई साख को बचाने का प्रयास किया गया। कंपनी की जो साख गिर रही थी, इंग्लैंड की जो साख गिर रही थी, उस साख को बचाने का प्रयास किया गया। तो पहला प्रावधान क्या किया गया दोस्तों इस एक्ट के द्वारा? कंपनी की गिरती हुई साख को बचाने का प्रयास किया गया। कंपनी की गिरती हुई साख को बचाने का प्रयास किया गया। प्रयास किया गया कि जो भ्रष्टाचार हो या इस तरह की जो चीजें हैं उन पर कंट्रोल किया जाए, लगाम लगाई जाए। दूसरा क्या किया गया जो महत्वपूर्ण प्रावधान, उन्होंने board of control, board of control और board of directors, board of directors का गठन किया। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन थे और बोर्ड ऑफ कंट्रोल में कितने सदस्य थे? तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल में दोस्तों छह सदस्य थे। बोर्ड ऑफ कंट्रोल में छह सदस्य थे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन थे? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वो थे जिन्होंने कंपनी की स्थापना की थी। जो कंपनी के निदेशक थे वही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में होते थे। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल में कौन आए? बोर्ड ऑफ कंट्रोल के जो सदस्य थे वह ब्रिटेन की पार्लियामेंट के द्वारा भेजे गए। उन्होंने कहा बोर्ड ऑफ कंट्रोल के जो सदस्य होंगे वह ब्रिटिश पार्लियामेंट द्वारा दिए गए। ठीक है, बोर्ड ऑफ छह सदस्य ये नामित थे ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा, और इन्हीं के आदेश जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे इन्हीं के आदेश और निर्देश पर कंपनी को नियंत्रित किया जाने लगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल आप देख रहे हैं छह सदस्य, ये कौन भेजा था? British parliament. ब्रिटिश पार्लियामेंट क्यों भेजा था? क्योंकि तमाम प्रकार की शिकायतें पहुंचने लगी थी कि कंपनी में भ्रष्टाचार व्याप्त हो गया है या अन्य प्रकार की। तो ये छह सदस्य जो भेजे गए वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा भेजे गए। ठीक है, और ये जो सदस्य थे इन्हीं के द्वारा कंपनी पर, कंपनी पर नियंत्रण रखा जाने लगा, नियंत्रण रखा जाने लगा इन्हीं के निर्देश पर। किसके? जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन थे? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वो थे जिन्होंने कंपनी की स्थापना की थी, यानी जो कंपनी जब स्थापित हुई थी, कौन सी कंपनी? ईस्ट इंडिया कंपनी, जो व्यापार करने भारत में आई थी, तो उनके जो मैनेजिंग डायरेक्टर थे, जो मैनेज किए थे, जिन्होंने स्थापना की थी, वह कौन थे? They are known as board of directors. ठीक है, और इनकी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में कितने सदस्य थे? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को क्या दे दिया कि गवर्न, गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्यों की जो संख्या थी वो तीन कर दी गई। ठीक है, तो यहाँ बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन होता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर दो हो जाते हैं इस एक्ट के द्वारा। फिर गवर्नर जनरल की जो परिषद है उसमें सदस्यों की संख्या कितनी कर दी जाती है? तीन, इसी एक्ट के द्वारा। आइए देखते हैं, गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्यों की संख्या तीन कर दी गई, तीन कर दी गई। ठीक, यहां पर सदस्यों की संख्या कितनी कर दी जा रही? तीन कर दी जा रही। इसी एक्ट के द्वारा एक और परिवर्तन किया गया। इस एक्ट के द्वारा उन्होंने क्या कर दिया गया? द्वैध शासन की स्थापना की थी। इसी एक्ट के द्वारा द्वैध शासन की स्थापना की गई, स्थापना की गई। द्वैध शासन का अर्थ क्या है यहां दोस्तों? द्वैध शासन का अर्थ है प्रांतीय स्तर और केंद्र स्तर, यानी दो स्तर पर शासन की व्यवस्था को उन्होंने मजबूत करने का प्रयास किया। इसी एक्ट के द्वारा इन्होंने क्या किया, भारत के अधीन जो, भारत में कंपनी के अधीन जो क्षेत्र थे उन्हें ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र कहा गया। कंपनी के अधीन क्षेत्र को ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र, ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र कहा गया। क्लियर है ये? तो इसी एक्ट के द्वारा द्वैध शासन की स्थापना की जा रही है और इसी एक्ट के द्वारा कंपनी के अधीन जो क्षेत्र थे, यानी कंपनी के अधीन जो प्रदेश थे, जो क्षेत्र थे, उन्हें क्या कहा गया दोस्तों? ब्रिटिश आधिपत्य क्षेत्र कहा गया। इस एक्ट के द्वारा जो परिवर्तन किए गए। तो हमने 1773, 1781 और 1784 ये तीन महत्वपूर्ण एक्ट देखे। इसके आगे की जो चीजें हैं बेटा वो हम लोग आगे की क्लास में देखेंगे। आज के लिए इतना ही। उसके पहले एक बार फिर से मैं आपको बता देना चाहता हूं कि संस्था की तरफ से धुआंधार तरीके से सुपर टेट का बैच चलाया जा रहा है। आपको सुपर टेट में यदि एडमिशन चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल फोन्स को उठाइए, इस नंबर को सेव करिए nine one two five four two three nine और थ्री सिक्स, इस नंबर को सेव करिए और उस पर से एंट्री सुपर टेट लिखकर भेजिए। उसके बाद हमारी टेक्निकल टीम जो हमारे लिए रीढ़ की हड्डी होते हैं वो हाँ आपसे संपर्क करेंगे। वो आपसे क्या करेंगे, संपर्क करेंगे और जो एडमिशन की प्रक्रिया है, जो चीजें फॉर्मेलिटीज हैं, वो सब कुछ आपको बताई जाएंगी। इसी आशा, इसी उम्मीद और इसी के साथ आपसे हम विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।